हेलो फ्रेंड्स आइम अनुज वेलकम टो एश्टरी प्रेक्टिस गैज मैं डेली 25 इंपॉर्टेंट क्वेस्टन्स का सेट लेक्या था हूं जो की फुली भी हर्दर होगा मेंस के पेटर्न पे अधारित हैं और गैज इसे इंफोर्स्मेंट सब इंस्पेक्टर वाले भी दे प्रेंड्स वन का एंसर होगा ए मुहिनो दिन चिस्ति के दरगाप फ्रेंड्स मुहिनो दिन चिस्ति को ख्वाजा गरीब नवाज के नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट टू नंबर क्वेशन है गुपाल क्रिष्ण गोखले ने कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में अध्य नेक्स्ट थ्री नंबर क्वेशन है जम्मु कास्मीर भारत का अभीन अंग बना कब सो फ्रेंड्स थ्री कैंसर होगा ए 26 अक्टूबर 1948 को और गाईज जम्मु कास्मीर का बाइफरकेशन होने के बाद जम्मु कास्मीर के लेफटिनेंट गवर्णर हैं ग्रीश चंदर मुर 5 नंबर क्वेशन एन्यम लिखित में से कौन सी गुफा त्री मूर्ति के लिए विख्यात है तो फ्रेंड्स फाइब का एंसर होगा सी एलिफेंटा केब्स और गाईज एलिफेंटा केब्स महाराश्ट्रा के एलिफेंटा आईलाइंड पेश्ती थे अप लोग बगल में द ए कुंड ग्राम में हुआ था गाईज महावीर स्वामी जयनधर्म के 24 में एवं अन्तिम तेठधंकर थे महावीर स्वामी का जन 540 न सेपूर में कुंड ग्राम वैसाली में हुआ था उनके पिता शिध्धार्थ ग्यात्रिक कुल के सरदार थे और माता तृष्ला लिच्व देखित में से कौन कहा करते थे गलत साधन हमें कभी भी सही उद्देश से तक नहीं ले जाते हैं और उनके पुनित थी 30 जन्वरी को सहीद दिवस के रूप में मना जाता है गाइस महत्मा गांधी 2830 में एक मुकदमी की पैरवी में दक्षिन अफ्रीका गय थे जबकि 1915 में भारत आय थे महत्मा गांधी के पोलिटीकल गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले ये लियो टोल्स्टोय से प्रभावी थे और इनकी एक प्रसिद निउस्पेपर थी दे इंडियन ओपिनियन नेक्स्ट 10 नमर क्वेशन है गोखले माई पोलिटीकल गुरु पुष्टक किस ने लिखी है सो फ्रेंड्स 10 कैंसर होगा बी महांधास करम चनगानी लिखे नेक्स्ट 11 नमर क्वेशन है मिमांसा दर्सन के अनुसार मुक्ती संभव है किस से सो फ्रेंड्स 11 का इंसर होगा डी करम से ट्वाः मिल इपिको Snor selling किसने पर अजो फ्रेंस 12 का एंसर होगा ड Bend जेमस प्रिंसेप में पड़ा गाईज करन अ क्या है और सोग के सिलालेख के सवर्भ प्रिंसेप नहीं 837 में पर य था और उनके सिलालेख पे ब्रामी भासा का उप्योग किया गया था next 13 number question दिवाने कोही किस से संबन दिते है so friends 13 का एंसर होगा ए मुहम्मत तुगलक से संबन दिते है guys दिवाने कोही का मुख्य कार्य मालगुजारी वेवस्था कि देखवाल करना एवं भूमी को खेती योगी बनाना होता था नेक्स्ट फॉर्टीन नम्बर क्वेशन है नेम लिखेत में से कौन भारत का एक मात्र यहूदी वाइस रहे था फ्रेंड्स फॉर्टीन का इंसर होगा डी लॉर्ड रेडिंग एक यहूदी वाइस रहे था इसके समय चौरी-चौरा की घटना स्वाराज पार्टी का घठन तथा रॉले टेक्ट निरसित हुआ था नेक्स्ट फॉर्टीन नम्बर क्वेशन है चौरी-चौरा किस जनपद में इस्तित है फ्रेंड्स फॉर्टीन कैंसर होगा नेक्स्ट फॉर्टीन नम्बर क्वेशन है 15 अगस्ट 1947 के बाद भारत का कौन सा भाग पूर्टगाल के अधिन बना रहा और ग्स गोवा मुक्ती दिवस 19 दिसंबर को मनाया जाता है क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पूर्टगाल से मुक्त हुआ था नेक्स्ट सेवेंटीन नम्बर क्वेशन है कस्तूरपा गांधी की समाधी इस्तित है कहां सो फ्रेंड्स 17 कैंसर होगा डी आगा खा महल पूने परीशर में नेक्स्ट एटीन नंबर क्वेशन है फ्रांसिसी करांतिक कब हुई थी सो फ्रेंड्स 18 कैंसर होगा D 1789 में हुई थे नेक्स्ट नंबर क्वेशन है फ्राता काल में गाया जाने वाला राग कौन साई सो फ्रेंड्स 19 कैंसर होगा A राग तोरी next 20 number question है नाना साभ का commander in chief कौन था so friends 20 का answer होगई C नाना साभ का commander in chief तत्या टोपे थे next 21 number question है गान्धी जी ने परिवाड नियोजन ही तो क्या तरीका बताया था so friends 21 का answer होगई A next 22 number question है पुर्टगाली उपनिवस का प्रथम वैसराय भारत में कौन होगई So friends, 22 का answer होगा C, Almeida होगा था Next, 23 नमर क्वेशन है अश्ट दिगज किस राजा से समबंदी थे So friends, 23 का answer होगा B, क्रिशन देवराय से समबंदी थे Guys, क्रिशन देवराय विजयन अगर समराजी के सा सकते और ये तुल वन्स के तीसरे सा सकते Next, 24 नमर क्वेशन है भारत में अंग्रेजों ने प्रतम मदर्सा कहां इस्थापित किया था So friends, 24 का answer होगा D, कुलकता में इस्थापित किया था Next और लास्ट 25 नमर क्वेशन है असियाटिक सुसाइटी और बंगाल के सा स्थापक कौन थे So friends, 25 का answer होगा A, Sir William Jones So friends, अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगे हो तो कम से कमें के स्थापित के पास तो जरूरी ही करें और साथी साथ लाइक और सब्सक्राइब भी कर दिए मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक लिए जाएं